नमस्कार, आपका स्वागत है आज के सत्र में। जैसा कि आज का टॉपिक आप जानते हैं कि जो चीन है उसने श्रीलंका से रिक्वेस्ट किया है कुछ बंदरों के आयात का। लाख की संख्या में ये बंदर हैं, ठीक है, वहाँ पे ये बंदर नहीं पाए जाते हैं। तो चीन ने क्या किया है, श्रीलंका से रिक्वेस्ट किया है कि हमें ये बंदर चाहिए, ठीक है। तो उसी को लेकर आज के सत्र में चर्चा है। तो देखो, श्रीलंका सरकार क्या है, इस पर विचार कर रही है, कंसीडर कर रही है कि जो मैकॉक बंदर है उसको चीन को निर्यात करने को लेकर के। और ये जो देखो, ये बंदर जो है वो आईयूसीएन की लाल सूची में है। IUCN means International Union for Conservation of Nature, एक संस्था है जो प्रकृति के संरक्षण के लिए है, जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए है। उसकी लाल सूची में इसे एंडेंजर्ड के रूप में शामिल किया गया है, वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो आप इसे समझिए। तो यहाँ पर देखो, आप बंदर आपको दिख रहा होगा ये, ठीक है। तो ये जो बंदर हैं ये चीन में नहीं पाए जाते हैं और इसको लेकर वहाँ की जो सरकार है, चीन की सरकार का कहना है, जैसा कि श्रीलंका सरकार के हवाले से कहा गया है कि इन बंदरों को मंगवाने का, चीन को भेजने का आशय जो है, चीन ने जो कहा है कि वो इन बंदरों को वहाँ पर चिड़ियाघर में रखेगा। हालाँकि चीन में जो है कई प्रकार के जीवों के मांस का सेवन किया जाता है, तो ऐसी आशंका भी जताई जा रही है कि लेकिन अब चीन की बातें तो कई तरह की बातें होती हैं, अस्पष्ट होती हैं, उतनी स्पष्ट होती नहीं। चीन जो है एक लाख बंदरों को मंगवा रहा है श्रीलंका से और श्रीलंका में ये विचार के अंतर्गत है, अभी इस पर चर्चा चल ही रही है, ठीक है। श्रीलंका सरकार ने इस पर कदम बढ़ाते हुए, मामले को आगे बढ़ाते हुए एक कमेटी का गठन किया है, ठीक है। तो श्रीलंका सरकार के जो कृषि मंत्रालय के अधिकारी हैं वो इस मुद्दे पर राष्ट्रीय प्राणी संग्रहालय एवं वन्य जीव विभाग के अधिकारियों के साथ लगातार बैठकें कर रहे हैं और श्रीलंका सरकार ने इस मामले में एक स्पेशल कमेटी बनाने का भी निर्णय लिया है जो बंदरों के निर्यात संबंधित सभी कानूनी मामलों को देखेगी, ठीक, ठीक है। तो ये बंदर आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, ठीक है, यही बंदर है जो कि वहाँ पे चीन में विलुप्त है एक तरह, एक तरह से। अभी वर्तमान में जो है ये श्रीलंका में इन बंदरों की आबादी लगभग 40 लाख के करीब है, जो कि डेफिनेटली एक बहुत बड़ा आंकड़ा हो जाता है। और श्रीलंका सरकार भी चाहती है कि इन बंदरों की आबादी थोड़ी कम हो, क्योंकि ये वहाँ पर फसलों के लिए एक तरह से संकट का कारण बन रहे हैं। और चीन ने भी कहा है कि इन बंदरों को जो पकड़ने का खर्च होगा वो चीन की जो सरकार है वो उठाएगी, ठीक है। और चीन इन बंदरों को अपने एक हज़ार अलग अलग चिड़ियाघरों में रखना चाहता है। 11 अप्रैल को श्रीलंका के कृषि मंत्रालय की बैठक में इस पर विस्तार से चर्चा हुई, जैसा कि बताया गया है। श्रीलंका सरकार के हवाले से कहा गया है कि बंदर जो हैं वहाँ इकोनॉमी के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए खतरा बन रहे हैं, ठीक है। और लगभग 40 लाख के करीब बंदर हैं, ये एक साल में लगभग 2 करोड़ नारियल की फसल भी खराब कर चुके हैं और आ, वहाँ से चीन में नहीं है। तो एक तरह से ये समझिए कि वहाँ की सरकार का, महिंद्रा सरकार का, श्रीलंका में जो महिंद्रा की सरकार है, तो उनका कहना है कि एक बंदर को पकड़ने में करीब पाँच हज़ार श्रीलंकाई रुपये खर्च होते हैं। तो डेफिनेटली ये एक तरह से जो मामला है, हमें फ़ायदा ही है, ठीक है, हम उसको एक्सपोर्ट करेंगे और जो खर्चा आएगा बंदर को ले जाने का, पकड़ने का, जो सब भी है, तो उससे क्या होगा, उसमें श्रीलंका का कोई खर्च नहीं है, वो चीन ही इस पर खर्च करेगा और वो इन बंदरों को पकड़ कर ले जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात कि हमें ये समझना है कि देखो जो जैव विविधता है, बायोडाइवर्सिटी है हमारे लिए, ठीक है, वो काफ़ी मायने रखती है। अब देखो ये जो बंदर की प्रजाति है वो चीन में नहीं मिलती है, परिणाम स्वरूप चीन ने इनसे रिक्वेस्ट किया है, श्रीलंका सरकार से रिक्वेस्ट किया है कि वो बंदरों को वहाँ पर भेजे, ठीक है। और इससे क्या होगा, श्रीलंका को डिप्लोमेसी में भी फ़ायदा होने वाला है। इससे श्रीलंका जो और चीन है वैसे तो एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक हैं ही, और इसके ज़रिए और भी वो एक दूसरे के नज़दीक आ जाएंगे। परीक्षा के दृष्टिकोण से आपके लिए इसे इस प्रकार समझना महत्वपूर्ण हो जाता है कि ये जो बंदर है जो श्रीलंका सरकार वहाँ भेजने का प्रयास कर रही है, पहल कर रही है, चर्चा चल रही है, वो इसे एंडेंजर्ड की श्रेणी में, है ना, संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है आईयूसीएन की लाल सूची में, और ये हर एक जगह नहीं पाए जाते हैं, बस ये श्रीलंका में ही पाए जाते हैं, ठीक है। तो आपके लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से ये मायने रखता है। तो चलिए आज के सत्र में मैंने आपको बताया, चर्चा की गई कि आखिर इन बंदरों को चीन भेजने का अभिप्राय क्या है और चीन सरकार इसे क्यों मंगवाना चाहती है और श्रीलंकाई सरकार को इसे क्या फ़ायदे हैं। तो आज के सत्र में बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.